नमस्कार, The India Top देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ बिरजू सिंह। दिल्ली में बैठकर chirag paswan बिहार की राजनीति और अपने भविष्य को लेकर काफी गहन मंथन कर रहे हैं। चिराग तय नहीं कर पा रहे हैं कि आखिर अब किया तो किया क्या जाए, कैसे आगे की राजनीति जो है वो तय किया जाए। क्योंकि nitish kumar के nda में वापसी के साथ chirag paswan काफी ज्यादा असहज हो गए हैं, क्योंकि chirag paswan की इमेज नीतीश विरोध की रही है और chirag paswan ने पहले ही ऐलान कर दिया था कि जिस गठबंधन में nitish kumar होंगे उस गठबंधन में हम कतई नहीं रह सकते हैं। अब ऐसे में सवाल बड़ा है, क्योंकि चिराग भी nda में है, nitish kumar भी nda में है और ऐसे में चर्चा हो रही है कि चिराग दिल्ली में बैठकर अलग-अलग दलों के नेताओं से बातचीत कर रहे हैं और इसी कड़ी में खबर आई कि tejashwi yadav से उनकी फोन पर बातचीत हुई। सवाल बड़ा है कि क्या chirag paswan nda छोड़ेंगे, क्या chirag paswan इंडिया गठबंधन में tejashwi yadav के जरिए एंट्री करेंगे, क्या चिराग और तेजस्वी का गठबंधन आगामी लोकसभा चुनाव में देखने को मिलेगा। जब ये बड़ा सवाल था तो हमने कई बिहार के राजनीति के वरिष्ठ पत्रकार, वरिष्ठ नेताओं से बातचीत की तो उन्होंने स्पष्ट तौर पे इस सवाल को ही नकार दिया और कहा कि ये गलती chirag paswan कतई नहीं कर सकते हैं। क्योंकि याद कीजिए 2009 जब रामविलास पासवान ने ये बड़ी गलती की थी, रामविलास पासवान आरजेडी के साथ, लालू प्रसाद यादव के साथ गठबंधन करते हैं, नतीजा ये होता है कि पूरा पासवान परिवार चुनाव हार जाता है। मतलब जो रामविलास पासवान का वोट बैंक है पासवान, और जो लालू प्रसाद यादव की पार्टी का वोट बैंक है यादव, उसमें कोई गठबंधन, कोई तालमेल ग्राउंड पर नहीं होता है। और जब ये दोनों नेता अपने इंटरेस्ट के लिए एक दूसरे से गठबंधन कर लेते हैं तो जनता साथ छोड़ देती है, और ऐसा हुआ है साल 2009 में। और उस इतिहास से सीखते हुए चिराग ये गलती दोबारा नहीं कर सकते हैं। हालांकि राजनीति को जानने समझने वाले लोग इस बात को ही मान रहे हैं कि राजनीति में कुछ भी संभव है, और इस खबर के जरिए चिराग राजनीतिक तौर पर भाजपा पर एक प्रेशर बनाने की कोशिश जरूर कर रहे होंगे और उसमें कहीं हद तक वो सफल भी हो जाएं, क्योंकि nitish kumar आ गए हैं। तो ऐसे में जो स्पेस था पहले nda में chirag paswan के लिए वो बिल्कुल ही कम गया है। chirag paswan को मालूम है कि अगर वो आरजेडी के साथ जाएंगे तो हो सकता है कि जो इतिहास है वो फिर से दोहरा जाए और ना हम इधर के रहें ना उधर के रहें, हमारा वोट बैंक भी हमारा साथ छोड़ दे 2024 के लोकसभा चुनाव में। ऐसे में लोकसभा पहुंचना है तो फिर भारतीय जनता पार्टी nda के टिकट पर ही चुनाव लड़ना होगा, बाहर जाने की कोई गुंजाइश तो यहां पर दिखती ही नहीं है। हालांकि पार्टी की तरफ से जो बयानबाजी की जा रही है chirag paswan की तरफ से, उसमें स्पष्ट तौर पर यह दिख रहा है कि nitish kumar आए हों उनसे कोई फर्क नहीं पड़ता है, chirag paswan का गठबंधन भारतीय जनता पार्टी के साथ है और चिराग को मालूम है कि अगर उन्हें लोकसभा पहुंचना है तो फिर nda में रहना होगा, अगर हार गए तो फिर न इधर के न उधर के। nitish kumar आए हैं तो nitish kumar को भी BOSS मान लिया जाएगा, क्योंकि बात अब अपनी राजनीतिक अस्तित्व की है। लेकिन चिराग इस बात को तय नहीं कर पा रहे हैं कि nitish kumar को BOSS तो मान लेंगे, लेकिन जनता के बीच किस रूप में जाया जाए, जनता को क्या बोला जाएगा, जनता को क्या बताया जाएगा, यह तय नहीं कर पा रहे हैं। और यही बड़ी वजह है जो चिराग दिल्ली में बैठकर कभी tejashwi yadav को तो कभी कांग्रेस के नेताओं को फोन कर रहे हैं, फोन पर बातचीत कर रहे हैं। दूसरी बड़ी कारण यह है कि आरजेडी chirag paswan को क्यों अपनाएगी। चिराग भी भावी मुख्यमंत्री उम्मीदवार हैं, युवा चेहरे हैं और tejashwi yadav भी भावी मुख्यमंत्री उम्मीदवार हैं। एक मयान में दो तलवार का रहना संभव नहीं है। लालू प्रसाद यादव इन केन प्राकेन किसी प्रकार से tejashwi yadav के लिए कोई चुनौती खड़ा नहीं करना चाहते हैं, इसलिए लालू प्रसाद यादव भी नहीं चाहेंगे कि chirag paswan का राजनीतिक कद जो है वो और ज्यादा बढ़े। वो चाहेंगे कि chirag paswan हार जाए और मेरे बेटे के लिए जो भविष्य की चुनौती है वो खत्म हो जाए। तो ये कारण है जो राजनीति को जानने समझने वाले लोग मान रहे हैं कि chirag paswan ये गलती कभी नहीं कर सकते हैं कि वो आरजेडी के साथ गठबंधन कर ले, क्योंकि एक गलती रामविलास पासवान ने पहले भी किया है जिसका नतीजा पूरा पासवान परिवार हार गया। और आज की तारीख में चिराग के सामने भी बड़ा संकट है कि अब चिराग क्या करेंगे, नीतीश को BOSS मानकर nda में रहेंगे या फिर बाहर जाएंगे। बाहर जाने की गुंजाइश बिल्कुल नहीं है, बाहर जाते हैं तो राजनीतिक अस्तित्व जो है वो खतरे पर जाएगी, यहां रहेंगे तो कुछ सीटें नुकसान हो सकती है, लेकिन राजनीति जो है वो उनकी बच सकती है। बहरहाल आपको क्या लगता है, आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में रखिए। आप क्या समझते हैं, क्या वाकई में chirag-tejashwi को एक हो जाना चाहिए? chirag-tejashwi के एक होने से इंडिया गठबंधन मजबूत होगा, chirag paswan को फायदा होगा या नुकसान होगा? आप अपनी राय कमेंट्स बॉक्स में रखिए। बहरहाल इसको इतना ही, देखते हैं टॉप। नमस्कार।